समाजवादी पार्टी के विधायक शिवपाल सिंह यादव ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के नाम पत्र लिखकर सियासी हलचल बढ़ा दी है। उन्होंने लिखा कि जिस व्यक्ति ने सपा संरक्षक मुलायम सिंह यादव के बारे में अनर्गल बातें कही हो और उन्हें I S I का एजेंट तक बताया हो, उसे राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन देने पर पुनर्विचार करना चाहिए। शिवपाल ने यह भी कहा है कि बेहद अफसोस हो रहा है कि जो समाजवादी पार्टी मुलायम सिंह यादव के बारे में एक शब्द सुनने को तैयार नहीं थी, वह आज उनके खिलाफ बयान देने वालों को राष्ट्रपति चुनाव का उम्मीदवार बना रही है। शिवपाल यादव ने यह भी कहा है कि उन्हें अपनी सीमाएं पता हैं, फिर भी पुनर्विचार की मांग करते हैं। शिवपाल यादव ने इससे संबंधित ट्वीट कर लिखा कि सपा नेतृत्व के इस फैसले पर मेरी घोर असहमति है। नेताजी के अपमान की शर्त पर कोई फैसला मंजूर नहीं है। शिवपाल ने अपने ट्वीट में यशवंत सिन्हा द्वारा सपा संरक्षक को I S I agent बताए जाने संबंधित खबर भी साझा की है। आपको बता दें कि इससे पहले उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने एक पुराने अखबार की कटिंग ट्वीट करते हुए अखिलेश यादव से पूछा है कि जिन्हें आप राष्ट्रपति पद के लिए समर्थन दे रहे हैं, उनके मुलायम सिंह यादव पर दिए बयान को लेकर क्या कहेंगे। दरअसल केशव प्रसाद मौर्य ने अखबार की जिस कटिंग को ट्वीट किया है, उसमें यशवंत सिन्हा ने दावा किया है कि मुलायम सिंह यादव I S I agent हैं। यशवंत सिन्हा ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि मुलायम सिंह यादव उत्तर प्रदेश में I S I की बढ़ती गतिविधियों में सीधे तौर पर शामिल है। यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा था कि काठमांडू में I S I एजेंटों की मेजबानी करने वाले नेपाल के सांसद मिर्जा दिलशाद बेग के साथ उनके घनिष्ठ संबंध के कारण उन्हें रक्षा मंत्री बनने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। गौरतलब है कि राष्ट्रपति चुनाव के लिए एन डी ए ने Draupadi Murmu को अपना उम्मीदवार चुना है। वहीं विपक्ष की तरफ से संयुक्त रूप से यशवंत सिन्हा को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है। यशवंत सिन्हा ने कहा था कि दिलशाद बेग जब भी लखनऊ आते थे तो वो मुलायम सिंह यादव के घर पर ही रुकते थे। यशवंत सिन्हा ने कहा था कि I S I गतिविधियों को बढ़ावा देने वाले मंत्री को प्रधानमंत्री को बर्खास्त कर देना चाहिए, लेकिन अगर प्रधानमंत्री ने आंखें बंद कर ली हैं तो मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है। यशवंत सिन्हा ने कहा था कि नेपाल भारत विरोधी गतिविधियों के केंद्र के रूप में उभरा है और कहा कि केंद्र को इसकी पूरी जानकारी है, लेकिन इसे रोकने के लिए कोई कदम नहीं उठाया। दरअसल इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक पूर्व अधिकारी द्वारा एक किताब पर प्रतिक्रिया देते हुए आरोप लगाया गया था कि उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री और कुछ विधायकों के पाकिस्तान की सीक्रेट सर्विस I S I से संबंध है। मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने पूछा है कि क्या वे ये दावा नदवा मदरसे पर हुए एक असफल छापे की वजह से लगाया गया है।
मुलायम सिंह यादव ने बीजेपी द्वारा उन पर लगाए गए आरोपों का जवाब देते हुए कहा था कि आईबी ने उन्नीस सौ पचानवे में नदवा मदरसे पर छापा मारा था, लेकिन जब मैंने हस्तक्षेप किया और छापेमारी को रोक दिया, जिससे आईबी के अधिकारी उग्र हो गए। मैंने उनके खिलाफ प्राथमिकी भी दर्ज कराई थी। किताब को लेकर मुलायम सिंह यादव ने कहा था कि लेखक की मानसिकता भाजपा वाली थी, इसीलिए उन्होंने ऐसी टिप्पणी की। Video desk Amar Ujala dot com.
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।